व्यंजक के पद, मिथ्या धारणाएँ। अब तक हमने चरों वाले व्यंजकों के बारे में पढ़ा। कुछ उदाहरणों से हमने इन्हें अच्छे से जाना। लेकिन व्यंजकों से जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाएँ ज़रूर होती हैं, जो इन्हें समझने में कठिनाई उत्पन्न करती हैं। आइए इन्हें दूर करें। आज हम देखेंगे व्यंजकों के पदों से संबंधित मिथ्या धारणाएँ, व्यंजकों के गुणनखंड से संबंधित मिथ्या धारणाएँ, व्यंजकों के गुणांक से संबंधित मिथ्या धारणाएँ। उदाहरण एक, व्यंजक यानी एक्सप्रेशन x की घात दो घटा पाँच में x की घात दो का गुणांक क्या होगा? ए शून्य, बी एक, सी पाँच, डी दो। आइए इसे मिलकर हल करते हैं। ए शून्य। यदि ध्यान से देखें तो पहले पद x की घात दो में इसका गुणांक नहीं है। शून्य गुना x की घात दो घटा पाँच। इसका अर्थ यह हुआ कि यहाँ पर इस व्यंजक का गुणांक शून्य लग रहा है, क्योंकि इसके आगे कोई भी संख्या लिखी हुई नहीं है। लेकिन शून्य इसका गुणांक नहीं है, तो यह इसका सही उत्तर नहीं है। बी एक। अगर हम बी विकल्प को देखें तो यहाँ आप पाएँगे कि x की घात दो का गुना एक से किया गया है। जैसा कि हम जानते हैं कि किसी भी चर में एक का गुणा करने पर उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता, अतः विकल्प एक सही उत्तर है। सी पाँच। विकल्प देखने पर आप पाएँगे कि व्यंजक x की घात दो घटा पाँच में पाँच दूसरे पद की एक अचर राशि है, लेकिन यहाँ हमें ऐसी अचर राशि चाहिए जो x की घात दो के गुणा में होगा, इसीलिए पाँच इस व्यंजक का गुणांक नहीं है, तो ये भी इसका सही उत्तर नहीं है। डी दो। विकल्प नंबर चार को देखें तो पाएँगे कि इस व्यंजक में x की घात दो है, न कि गुणांक है, लेकिन यहाँ हमें x की घात दो का गुणांक चाहिए, इसीलिए दो इसका सही उत्तर नहीं है।
उदाहरण दो। दिए गए व्यंजक नौ एम घटा पाँच एन जमा एम की घात दो घटा सात में कितने पद हैं? ए दो, बी चार, सी पाँच, डी एक। हम कई बार सिर्फ़ चर को पद मानते हैं, जो कि एक गलत अवधारणा है। वास्तव में कोई चर, कोई अचर और चर व अचर का संयोग भी पद होते हैं, जो कि जमा व घटा से अलग किए जाते हैं। इसलिए इस व्यंजक में चार पद हैं, नौ एम घटा पाँच एन, एम की घात दो और घटा सात। आज हमने देखा व्यंजकों के पदों से संबंधित मिथ्या धारणाएँ, व्यंजकों के गुणनखंड से संबंधित मिथ्या धारणाएँ, व्यंजकों के गुणांक से संबंधित मिथ्या धारणाएँ। आशा करते हैं इस वीडियो से आपकी कई मिथ्या धारणाएँ दूर हुई होंगी और चरों वाले व्यंजकों की अच्छी समझ बन गई होगी। धन्यवाद।